नमशकार दोस्तों आज हम आपको दिखाने वाले हैं जो हमारे खेत में लगा हुआ है सेम की खेती हमने ये सेम कब लगाया था और अभी इसमें क्या掉 प्रोडक्शन चल रहा है किस upwards दीटेल में हमारे दिखा ने वाले हैं तो जल यwo देख ते हैं ऑसा कि आप देखंग हों चोटा wise शोड़्य नहीं है और उन घ्रीं करेंप और दीन को दीखाते यह तो देखते हैं हमारा सन्साइब कि इसको मैं बनी से भी बोलते हैं इसका जो फल लगता है गुच्छे में लगता है और बहुत ही बेहत्री नुत पादन आता है इसमें अभी तो इसका रेट मार्केट में 30 रूपए किलो चिल्छर में चल रहा है और ठोक में 25 रूपए 20 किलो के आसपास है आप इसकी खेती करके अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं वैसे यह विराइटी बहुत अच्छी है देशी विराइटी है इसमें इसमें ज्यादा बीमारी भी नहीं लगता और फल बेहत्री ना आता है फल फुल बहुत अच्छे से आता है आप जिधर भी देखे हैं सेम का फल लदा हुआ दोस्तों इस वि पानी चलेगा तब तक इसमें प्रूटिंग आते रहेगा लग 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 15 महीं तक भी आ सकता है इसमें मांदा से मांदा की दूरी 4 फीट है और पौधों से पौधों की दूरी 2-5 फीट पे लगा हुआ है तो आप इस तरह से खेती कर सकते हैं बीमारी की बात करें तो रस थोड़ी बहुत इसमें लगता है फल से दखित तो आप इसमें प्रोफेक्स उपर या फिर क्लोरो साइपर भी डालोगे हलका फुलका तो भी ये वर्क करता है इसमें कोई महंगी दवाई डालने की ज़रूरत नहीं है इसे हर किसान कर सकता है इसके लिए बहुत जादा इसमें खाद डालना पड़ता है खाद अपने हिसाब से यूजिया पोटास डिएपी वगरा जो भी डालते हैं मैक्रो नुट्रेंस वगरे वो आट कर सकते हैं मेरा ये से मभी तक पांच महने का हो गया है और मैंने इसमें अभी तक तीन बार ही स्प्रे किया है तो आप करे लादा